नमस्कार दोस्तों, मैं मयूर सूर्यवंशी आपका मित्र स्वागत करता हूं Suryavanshi Academy के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का। दोस्तों, आशा करता हूं कि पिछले सभी वीडियो जिसको मैंने ऑडियो लेक्चर के माध्यम से बनाया था वो सभी आपने सुने होंगे और आपके वो काम में भी आए होंगे। आज का जो टॉपिक लिया है, आज हम जानने वाले हैं राजनीतिक विचारधाराओं के बारे में। राजनीतिक विचारधाराएं ऐसी जिसे आपको पढ़ के बहुत इंटरेस्ट आएगा, या कई बार आप जब पॉलिटी पढ़ते होंगे या किसी अन्य प्रकार की किताब पढ़ते होंगे, इतिहास पढ़ते होंगे, तब आपको कुछ शब्द बहुत परेशान करते होंगे। जैसे कि आपके सामने कभी कोई शब्द आ गया कि श्रमिक संघवाद क्या होता है या अराजकतावाद क्या होता है। इस प्रकार से अगर आपसे कोई पूछता है सामंतवादी व्यवस्था के अंदर ये वाली बातें थी तो सामंतवाद क्या होता है, उदारवाद हो गया, पूंजीवाद हो गया, या फिर एक नया टॉपिक और आता है कि प्रारंभिक समाजवाद क्या था। एक और शब्द आता है फेबियनवाद, तो फेबियनवाद के बारे में हम जानेंगे आज, मार्क्सवाद के बारे में, गिल्ड समाजवाद के बारे में, नाजीवाद के बारे में। नाजीवाद से तानाशाही जुड़ी हुई है तो उसको भी समझ लेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि फांसीवाद के अंदर क्या था। तो इस प्रकार से ये प्रमुख राजनीतिक विचारधाराएं, जिसमें हमारा एक माओवाद भी आ जाएगा, माओवाद से निकल के मार्क्सवाद आ जाएगा, तो बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें हैं, तो इन सभी को आज हम जानने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों क्लास स्टार्ट करते हैं। अगला शब्द है अराजकतावाद।
तो क्या है अराजकतावाद? अराजकतावाद का अगर तात्पर्य समझे तो किसी भी प्रकार की शासन व्यवस्था या राजनीतिक संगठन की अनुपस्थिति ही अराजकतावाद कहलाती है। किसी भी देश में अगर शासन व्यवस्था नहीं है या राजनीतिक संगठन अनुपस्थित हो गए हैं तो वहाँ पर अराजकता का माहौल होगा। राजा का न होना अराजकता। इसके अंतर्गत राज्य द्वारा स्थापित कानूनों को दासता का एक स्वरूप माना जाता है। अराजकता प्राकृतिक नियमों का पालन करने में ही वास्तविक स्वतंत्रता की अभिव्यक्ति समझता है। अगर इसको साधारण शब्दों में समझे तो कुल मिला के अराजकतावादी ऐसी सोच के व्यक्ति होते हैं जो प्रकृति के नियमों को ज़्यादा मानते हैं, ना कि राज्य के नियमों को। ये मानते हैं कि व्यक्ति स्वतंत्र पैदा हुआ था और उसके ऊपर किसी भी प्रकार का शासन नहीं था, तो वास्तव में वर्तमान में अभी हम पर कोई शासन कैसे कर सकता है। तो अगर इनकी दूसरी सोच की बात की जाए तो अराजकतावादी की विचारधाराओं के अनेक प्रवर्तक भी रहे हैं, जिनमें प्रोधा, ब्राकुनिन और क्रोपोटकिन विशेष रूप से उल्लेखनीय है। प्रोधा ने सर्वप्रथम anarchism, जिसको हम कहते हैं अराजकतावाद, शब्द का प्रयोग किया था। उसने साम्यवाद की आलोचना करते हुए राज्य को शोषण का उपकरण एवं असमानता का कारण बताया था। ये कहता है कि राज्य एक शोषण वाला उपकरण है और यह असमानता फैलाता है।
बाकुनिन ने व्यक्तिगत संपत्ति, राज्य एवं धर्म को मानव सभ्यता के प्रारंभिक काल की प्रवृत्तियां माना है, जिन्हें मानव के विकास के प्राकृतिक नियमों के परिवर्तन या परिणाम स्वरूप समाप्त हो जाना चाहिए। उसके अनुसार प्रजातंत्र राज्य द्वारा शोषण का एक छद्म स्वरूप है। बाकुनिन व्यापक एवं आवश्यकता अनुसार हिंसक परिवर्तन के माध्यम से वर्तमान व्यवस्था को बदलने एवं उसके स्थान पर स्वतंत्र समुदाय का एक स्वतंत्र संघ निर्मित करने के पक्ष में रहा है। अगर साधारण शब्दों में समझे तो बाकुनिन चाहता है कि जो हमारी वर्तमान व्यवस्था चल रही है उसमें हम हिंसा के माध्यम से परिवर्तन करें और परिवर्तन करके हम एक नई व्यवस्था उत्पन्न करें और एक स्वतंत्र समुदाय की या एक स्वतंत्र संघ को स्थापित करें, जो कि बिना किसी राज्य का होगा, बिना किसी राजा के होगा और ये प्रकृति के प्राकृतिक नियमों पर होगा। तो इस प्रकार से हम बहुत सारे वाद समझ चुके हैं। अगर बात की जाए नाजीवाद और फांसीवाद की, तो ये बहुत बड़े वाद हैं, इसको अपन अलग पृथक वीडियो के माध्यम से समझेंगे।